साथियों, क्लाइमेट और दूसरे फैक्टर्स के कारण भारत की agriculture के सामने जो चुनौतियाँ हैं, उनसे निपटने में भारत के प्रयासों से आप सभी एक्सपर्ट, साइंटिस्ट, टेक्नीशियंस भलीभांति परिचित हैं। आप में से ज्यादातर लोग ये भी जानते हैं कि भारत में 15 एग्रो क्लाइमेट जोन्स हैं। हमारे यहाँ वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत और शिशिर, ये छह ऋतुएँ भी होती हैं। यानी हमारे पास agriculture से जुड़ा बहुत विविधता भरा और बहुत प्राचीन अनुभव है। इस अनुभव का लाभ विश्व के अन्य देशों को भी मिले, इसके लिए ICRISAT जैसे संस्थाओं को भी अपने प्रयास बढ़ाने होंगे। आज हम देश के करीब 170 डिस्ट्रिक्ट्स में ड्राउट प्रूफिंग के समाधान दे रहे हैं। क्लाइमेट चैलेंज से अपने किसानों को बचाने के लिए हमारा फोकस Back to Basics और March to Future दोनों के फ्यूजन पर है। हमारा फोकस देश के उन 80% से अधिक छोटे किसानों पर है जिनको हमारी सबसे अधिक जरूरत है। इस बजट में भी आपने नोट किया होगा कि नेचुरल फार्मिंग और डिजिटल agriculture पर अभूतपूर्व बल दिया गया है। एक तरफ हम मिलेट्स, मोटे अनाज का दायरा बढ़ाने पर फोकस कर रहे हैं, केमिकल फ्री खेती पर बल दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ सोलर पंप से लेकर किसान ड्रोन्स तक की खेती में आधुनिक टेक्नोलॉजी को प्रोत्साहित कर रहे हैं। आजादी के अमृतकाल यानी आने वाले 25 वर्ष के लिए agriculture ग्रोथ के लिए हमारे विजन का ये बहुत अहम हिस्सा है।